नमस्कार, मेरा नाम है आकांक्षा राय, talking polity में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, हम Aristotle की वीडियो सीरीज़ कवर कर रहे हैं। इससे पहले हमने plato की वीडियो सीरीज़ को कवर किया था। अगर आपने नहीं देखा तो जाकर ज़रूर देखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। ये Aristotle की वीडियो सीरीज़ है। इस सीरीज़ में आठ वीडियोज़ आएंगी जिनमें हम Aristotle की सारी थियरीज़ और कंसेप्ट्स को पढ़ेंगे। ये पार्ट वन वीडियो है जिसमें हम Aristotle का ब्रीफ Introduction और उनके theory of state को जानेंगे। इसी तरह से पार्ट टू आएगा जिसमें हम उनकी थियरी ऑफ सिटीजनशिप को पढ़ेंगे और ऐसे ही आठ पार्ट्स में हम Aristotle की सारी थियरीज को कवर करेंगे। So this is part one video और इस वीडियो में हम Aristotle का ब्रीफ Introduction और उनके theory of state को कवर करने जा रहे हैं। So let's get started. देखो, सबसे पहले Aristotle को जान के बारे में सुनते ही हमें ये पता होना चाहिए कि Aristotle जो है वो plato के डिसाइपल थे, यानी कि उनके शिष्य थे। plato के शिष्य Aristotle थे। एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर आपको याद होना चाहिए। सोक्रेटिस के जो शिष्य थे वो थे plato, plato के शिष्य थे Aristotle और Aristotle के शिष्य थे Alexander the Great. Yes, Alexander the Great. So अभी हम plato Aristotle को पढ़ रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए कि Aristotle जो है वो plato के शिष्य थे और वो plato के बहुत बड़े क्रिटिक्स भी थे। वो plato को बहुत जगह क्रिटिसाइज़ भी करते थे, उनकी थियरीज़ को गलत ठहराकर अपने आर्ग्यूमेंट्स भी उन्होंने दिए हैं। सो, अभी हम देखते हैं तो Aristotle को फादर ऑफ political science भी कहते हैं। क्यों? देखो, ये जो वर्ड साइंस है ना वो उनके प्रैक्टिकल अप्रोच को डिनोट करता है। जैसे एरिस्ट plato कहते थे, plato के अकॉर्डिंग एक ये जिस दुनिया में हम रह रहे हैं वो रियल दुनिया नहीं है, वो एक इल्यूज़न है, वो सिर्फ एक परछाई है असली दुनिया की। और वो जो असली दुनिया है ना वो एक आइडियल वर्ल्ड है, वो इस दुनिया से अलग है, वहाँ सारी चीज़ें परफेक्ट हैं। तो वो हमारी दुनिया को पूरी तरह से नेग्लेक्ट करते थे, ठीक है। लेकिन plato, Aristotle उनको क्रिटिसाइज़ करते थे और वो कहते थे कि we can't ignore physical world by just considering it as world of illusion. इस जिस दुनिया में हम रहते हैं उसे इल्यूज़न की दुनिया कह के हम उसे इग्नोर नहीं कर सकते। यानी कि Aristotle जो थे वो इस मैटर वर्ल्ड को भी इम्पोर्टेंस देते थे, ठीक है। तो यहाँ पे वो एक प्रैक्टिकल और साइंटिफिक अप्रोच अपना शो कर रहे हैं, जिस वजह से उन्हें फादर ऑफ political science कहा गया, ठीक है। अब देखो, ये जानना भी ज़रूरी है कि Aristotle का जन्म Stagira में हुआ था। Stagira, if I am wrong in pronunciation then correct me in the description box, ठीक है। और Stagira जो है वो ग्रीस में है, ठीक है। तो अब देखो, Aristotle को हमने क्या क्या पढ़ा कि Aristotle को फादर ऑफ political science कहा गया, वो plato के शिष्य थे और वो Stagira में पैदा हुए थे। अब ये भी जान लो कि Aristotle को फादर ऑफ बायोलॉजी भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि देखो, Aristotle के जो पिता थे वो एक मेडिकल प्रैक्टिशनर थे Philip second के राज्य में। Philip second जो राजा थे उनके राज्य में Aristotle के पिता एक मेडिकल प्रैक्टिशनर थे, ठीक है। तो आ, ये थोड़ा सा एडिशनल चीज़ें मैं बता देती हूँ कि Philip सेकंड राजा थे, उनके राज्य में Aristotle के पिता एक मेडिकल प्रैक्टिशनर थे, तो इसीलिए अपने तेरह साल के बेटे अलेक्जेंडर को, मतलब फिलिप्स का बेटा जो अलेक्जेंडर था, जब वो तेरह साल की उम्र के थे तब Philip सेकंड ने Aristotle को एज अ टीचर रख लिया अपने बेटे के लिए। इसी वजह से Aristotle के अंदर, प्लेट, सॉरी, अलेक्जेंडर के अंदर Aristotle ने गुरु बन के उन्हें पढ़ाया और उनके अंदर इंटरेस्ट जगाया लिटरेचर के टुवर्ड्स, साइंस, मेडिसिन और फिलोसफी के टुवर्ड्स, ठीक है। ये थोड़ी सी एडिशनल बात हो गई। आते हैं फादर ऑफ बायोलॉजी पे। तो Aristotle के पिता मेडिकल प्रैक्टिशनर हुआ करते थे फिलिप्स के राज्य में, और इसी वजह से अपने पिता से ही उन्होंने सीखा होगा ऑब्वियसली, जिसकी वजह से जब हम Aristotle का थियरी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि कैसे उन्होंने चीज़ों को क्लासिफाई किया हुआ है एक बहुत ही साइंटिफिक तरीके से, तो जैसे बायोलॉजी में करते हैं, ठीक है। तो इस वजह से उनको फादर ऑफ बायोलॉजी भी कहा जाता है और यहाँ पे से उनका एक साइंटिफिक अप्रोच भी सामने आता है, ठीक है। तो अब देखो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि Aristotle की कौन-कौन सी बुक्स हैं। वैसे तो बहुत सारी बुक्स हैं, लेकिन जो बहुत इम्पॉर्टेंट बुक्स हैं जैसे कि POLITICS, the NICOMACHEAN ETHICS, METAPHYSICS, the RHETORIC, the POETICS, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जिनका नाम आपको याद होना चाहिए, खास करके POLITICS और द NICOMACHEAN ETHICS, ठीक है। और ये बुक्स के नाम आप ज़रूर नोट डाउन कर लेना। अब देखो हम Aristotle का ब्रीफ Introduction देख रहे हैं, तो मैं चाहती हूँ कि आपको, अब मैं अगर पूरी बायोग्राफी बताने लगूँ Introduction में तो वो बेनिफिशियल नहीं होगा। मैं चाहती हूँ कि अगर आप upsc के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हो या आप अगर एकेडमिक अपने सेमेस्टर एग्जाम के लिए भी पढ़ रहे हो तो ये चीज़ें जानना आपका बहुत ज़रूरी है। That's why I am including these things in the introduction part, ठीक है। तो अब ये भी जान लो कि गोल्डन मीन क्या है। देखो Aristotle ने अपनी बुक ETHICS जो लिखी है उसमें गोल्डन मीन की बात कही है। अब देखो Aristotle, Aristotle बेसिकली बताते हैं कि कोई भी चीज़ जब एक्सट्रीम में होती है ना तो वो एक सिन बन जाती है, एक बुराई बन जाती है। उसी को हम इंग्लिश में वाइसेस कहते हैं और उसी का उल्टा होता है वर्च्यू। वर्च्यू यानी कि गुड। जब आप Aristotle को पढ़ोगे तो आप वर्च्यू का वर्च्यू वर्ड बहुत बार सुनोगे। वर्च्यू का मतलब होता है कि एक बिहेवियर, एक ऐसा बिहेवियर जो कि हाई मॉरल स्टैंडर्ड शो करता हो, उच्च नैतिकता को शो करता हो। एक मतलब वर्च्यू एक पॉजिटिव वर्ड है, वो एक अच्छाई है, एक यू नो एक्सेलेंस है, ठीक है। और उसी का उल्टा होता है वाइसेस यानी कि बुराई। तो गोल्डन मीन की जो थियरी उन्होंने अपनी बुक ETHICS में दी थी उसमें उन्होंने समझाया था कि कोई भी चीज़ जब वो एक्सट्रीम पे होने लगती है ना तो वो एक बुराई बन जाती है, एक वाइस बन जाती है, ठीक है। और जब दोनों एक्सट्रीम के बीच में अगर आप जैसे बहुत ज़्यादा प्लस हो जाए कोई चीज़ या बहुत ज़्यादा माइनस हो जाए तो वो दो एक्सट्रीम चीज़ें हैं, ठीक है, वो दोनों वाइसेज हैं। उन्हीं दोनों के बीच में या जब आप एक मिडल बैलेंस्ड मीन पाथ ढूंढ लेते हो ना तो वो ही आपका गोल्डन मीन होता है, वो आपका सुनहरा रास्ता होता है जो कि दोनों बुराइयों को बैलेंस करता है। जैसे कि अगर मान लो जैसे अगर मान लो करेज है यानी कि हिम्मत है, तो अगर आपके अंदर बहुत हद से ज़्यादा हिम्मत आ जाए कि मतलब आप जहाँ नहीं हिम्मत दिखानी है वहाँ भी बहुत ज़्यादा हिम्मत दिखा रहे हो, फालतू का भिड़ रहे हो, तो वो एक रैशनेस कहलाता है। ये एक वाइस है, ठीक है, रैशनेस एक बुराई है। मतलब करेज बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो वो रैशनेस बन जाता है, और करेज बिल्कुल ख़त्म होता जाए तो वो एक कवर्डाइस यानी कि एक कायरता पैदा करता है इंसान के अंदर। तो इन दोनों वाइसेस के बीच का गोल्डन मीन है करेज, यानी कि बहुत ज़्यादा रैशनेस नहीं दिखानी है और बहुत ज़्यादा कायर भी नहीं बनना है, हमें करेज रखनी है अपने अंदर। तो करेज एक गोल्डन मीन है। तो गोल्डन मीन की बहुत इंपॉर्टेंस Aristotle के अकॉर्डिंग है, और उन्होंने ये जो गोल्डन मीन का प्रिंसिपल है वो ETHICS नाम की अपनी बुक में दिया था। I hope कि आपको ये टर्म समझ में आ गया होगा। सो, अब देखो हम plato का Introduction देख रहे हैं, तो इसमें हमने अभी तक क्या देखा, हमने देखा कि plato जो है वो शिष्य थे, सॉरी Aristotle का Introduction देख रहे हैं, तो हमने देखा कि Aristotle जो थे वो plato के शिष्य थे और उन्होंने उनको क्रिटिसाइज़ भी किया। Aristotle father of political science भी कहे जाते हैं, उन्हें फादर ऑफ बायोलॉजी भी कहा जाता है। उनकी कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स के नाम हमने देखे, हमने देखा कि गोल्डन मीन का कंसेप्ट क्या है जो उन्होंने अपनी बुक ETHICS में दिया। अब ये Introduction पार्ट का लास्ट स्लाइड है जिसमें हम देख रहे हैं कि देखो plato ने अपने स्कूल का नाम रखा था एकेडमी, और उस एकेडमी में ना हर कोई आके नहीं पढ़ सकता था, नॉट ओपन फॉर एवरीवन, ये सिर्फ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंटेलिजेंट बच्चों के लिए plato की एकेडमी थी। लेकिन Aristotle ने जो अपना स्कूल खोला उसका नाम था Lyceum, और Lyceum में सब आके पढ़ सकते थे, क्योंकि Aristotle का मानना था कि जो भी रास्ता भटक गया है उसे रास्ता दिखाने की जिम्मेदारी एक गुड टीचर की है, उसे एक अच्छे टीचर की ज़रूरत है, इसीलिए उनके Lyceum में हर किसी को एंट्री थी। ठीक है, तो हाँ यहाँ पे Aristotle का जो Introduction पार्ट है वो ख़त्म होता है। तो हमने क्या-क्या देखा, हमने देखा कि Aristotle को फादर ऑफ political science कहते हैं, फादर ऑफ बायोलॉजी कह-, कहते हैं, उनकी कुछ बुक्स के नाम देखे, गोल्डन मीन देखे, उनके स्कूल Lyceum के बारे में जाना। तो यहाँ पे Aristotle का ब्रीफ Introduction ख़त्म होता है। अब आते हैं Aristotle के theory of state पे। तो देखो Aristotle ने theory of state क्यों दिया होगा, तो Aristotle बेसिकली अपने इस थियरी से हमें ये समझाना चाहते थे कि एक state किसी इंडिविजुअल की लाइफ में कितना इम्पॉर्टेंट है। वो state की इम्पोर्टेंस को, एक राज्य के महत्व को समझाने के लिए अपना theory of state देते हैं, अपने राज्य का सिद्धांत देते हैं। उनके अकॉर्डिंग state जो है ना वो ऊपर है और इंडिविजुअल नीचे, यानी कि पहले state आता है और तब इंडिविजुअल, मतलब state अगर नहीं है ना तो कोई मैन या इंडिविजुअल की लाइफ पॉसिबल नहीं है उनके अकॉर्डिंग। तो Aristotle अपने theory of state को एक्सप्लेन करते हैं और एक उनका बहुत फेमस स्टेटमेंट है जो कि आपको ज़रूर नोट डाउन करना चाहिए और आपको पता होना चाहिए। Aristotle कहते हैं कि man is by nature a political animal, he who does not live in a state और who does not need a state is either a beast और अ गॉड। इसका मतलब ये है, Aristotle कहते हैं कि मैन एक political animal है, एक सोशल एनिमल है, वो अकेला नहीं रह सकता, वो ग्रुप में रहता है, ठीक है। और वो वो लोग जिन्हें एक ग्रुप की, एक राज्य की ज़रूरत नहीं है, एक state की ज़रूरत नहीं है, या तो वो एक बीस्ट है यानी कि जानवर है, या तो वो भगवान है, वो ह्यूमन बीइंग नहीं हो सकते। तो बेसिकली अपने theory of state में Aristotle state की इम्पोर्टेंस समझा रहे हैं कि सुनो state क्यों इम्पोर्टेंट है, state के बिना इंडिविजुअल की लाइफ पॉसिबल नहीं है। और इसी के लिए वो इतना बड़ा स्टेटमेंट देते हैं कि man is by nature a political animal. इंसान का नेचर ही है कि वो एक political animal है, वो ग्रुप में रहता है, वो अकेले नहीं जी सकता, ठीक है। अब देखो इसी चीज़ को एक्सप्लेन करते हैं वो, वो कहते हैं, देखो इस स्टेटमेंट का क्या मतलब है, वो इस, इस स्टेटमेंट से हमें state की इम्पोर्टेंस को समझा रहे हैं। वो बता रहे हैं कि नेचर ने इंसान को इस तरह से बनाया है कि वो अकेला नहीं रह सकता, वो राज्य के बिना नहीं रह सकता, वो राज्य में ही रहेगा तो ही वो जी पाएगा अच्छे से, ठीक है। तो अपने इस स्टेटमेंट को प्रूव करने के लिए कि man is a political animal और state कितना इम्पोर्टेंट है इंसान के लिए, वो अलग-अलग आर्ग्यूमेंट्स देकर हमें अपने theory of state को समझाते हैं, ठीक है। तो पहला आर्ग्यूमेंट वो क्या देते हैं कि nature has not made man self sufficient, मतलब प्रकृति ने ही इंसान को सेल्फ सफिशिएंट नहीं बनाया, मतलब वो खुद अपने सारी रिक्वायरमेंट्स को, ज़रूरतों को पूरा नहीं कर सकता, तो हम क्यों कहें कि, हम कैसे मान लें कि इंसान अकेला जी सकता है। इसीलिए वो कहते हैं कि state इंपॉर्टेंट है, ग्रुप इंपॉर्टेंट है। अब देखो ये ग्रुप का ही सबसे डेवलप्ड फॉर्म है राज्य, ठीक है, ये हम आगे देखेंगे। अब देखो पहला आर्ग्यूमेंट क्या है अपनी theory of state को प्रूव करने के लिए, उन्होंने क्या कहा कि nature has not made man self sufficient, ठीक है, नेचर ने इंसान को सेल्फ सफिशिएंट नहीं बनाया। इवन अपनी बेसिक नीड्स को पूरा करने के लिए इंसान को एक ऐसो दूसरों की ज़रूरत पड़ती है। जब बच्चा पैदा होता है उसे अपने माँ की ज़रूरत है, जब वो बड़ा होता है उसे फैमिली से इमोशनल सपोर्ट की ज़रूरत है, वाइफ की ज़रूरत है, बच्चों की ज़रूरत है, ठीक है। तो उसका फर्स्ट एसोसिएशन क्या हो जाता है, फैमिली, ठीक है। यहाँ पे वो सेल्फ सफिशिएंट नहीं है, पैदा होने से ही उसे दूसरों की ज़रूरत पड़ जाती है। अब देखो फैमिली में भी उसकी सारी नीड्स पूरी नहीं हो सकती, तो उसे एक विलेज की ज़रूरत है, ग्रुप की ज़रूरत है। अब वो विलेज भी उसकी सारी नीड्स पूरी नहीं कर सकता, तो उसे state की ज़रूरत है। तो बेसिकली वो बताते हैं कि मैन जो है वो ग्रुप में ही रहता है, अकेले अपनी सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी नहीं कर सकता, और इसी ग्रुप का सबसे डेवलप्ड वर्जन है state, जहाँ उसकी सारी फुलफिल रिक्वायरमेंट्स जो है वो पूरी होती हैं।
ठीक है। दूसरा आर्ग्यूमेंट वो क्या देते हैं अपने theory of state को एक्सप्लेन करने के लिए, कि स्टेट की इंपॉर्टेंस को एक्सप्लेन करने के लिए कि state is highest of all associations, मतलब सारे एसोसिएशन से ऊपर है स्टेट। यानी कि फर्स्ट एसोसिएशन क्या था, फैमिली, वहाँ पे भी सारी नीड्स पूरी नहीं हो सकती हैं। दूसरा क्या था, विलेज, वहाँ भी सारी नीड्स पूरी नहीं हो सकती हैं। सो सबसे हाईएस्ट एसोसिएशन जो है वो है स्टेट, जहाँ इंसान के सारे नीड्स को पूरा किया जाता है। या कुछ कोट्स मैंने, कुछ, अ, स्टेटमेंट्स मैंने कोट किया है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप कोट करोगे तो आपके मार्क्स काफ़ी इन्हेंस होंगे और इम्पैक्टफुल लगेगा। So state is self sufficient entity, state is ultimate institution, state is pre condition for good life. तो यहाँ पे वो स्टेट की इंपॉर्टेंस को समझा रहे हैं कि कैसे स्टेट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Aristotle का ये भी बहुत इंपॉर्टेंट, uh, स्टेटमेंट है, state comes into existence for the sake of life and continues for the sake of good life. यानी कि स्टेट आया इसलिए ताकि हम ज़िंदगी जी सकें और वो कंटिन्यू होता गया ताकि हम बेहतर ज़िंदगी जी सकें। हम जब पैदा हुए तो हम ग्रुप में रहने लगे ताकि हम ज़िंदा बच जाएं, लेकिन जब ज़िंदा बच गए तो उसी ग्रुप को और डेवलप करते गए, डेवलप करते गए और उसने स्टेट का फॉर्म ले लिया ताकि हम बेहतर ज़िंदगी जीते जाएँ, ठीक है। तो अब आते हैं थर्ड आर्ग्यूमेंट पे। अब अपनी theory of state को प्रूव करने के लिए, यानी अपने स्टेट के इम्पोर्टेंस को बताने के लिए वो थर्ड आर्ग्यूमेंट देते हैं कि state is prior to man, मतलब स्टेट पहले आया और मैन बाद में, ठीक है। स्टेट ऊपर है, मैन नीचे। स्टेट देखो हिस्टोरिकली क्या होता है, हिस्टोरिकली हमें पता है कि सबसे पहले इंसान आया होगा तभी तो स्टेट बनेगा ना। एक इंसान आया, कई आए, ग्रुप बना, वो ग्रुप डेवलप हुआ और स्टेट बना, ठीक है। ये एक हिस्टोरिकल बात हो गई। लेकिन लॉजिकली देखा जाए तो Aristotle भी ये कहते हैं, उनके according state is prior to man, मतलब पहले स्टेट है। क्यों? देखो उनके अकॉर्डिंग ठीक है मैन पहले आया, लेकिन जब वो आया तो उसकी वो जिस तरह की ज़िंदगी जी रहा था, क्या हम उसे ह्यूमन लाइफ कह सकते हैं? वो एक बिल्कुल छाल ओढ़ लेता था पेड़ से निकाल के, कैसे भी जीता था, उस ज़िंदगी को हम एक ह्यूमन लाइफ नहीं कंसीडर कर सकते। इसलिए जब वो अपना एक ग्रुप बनाता है, एक सोसाइटी में रहता है, स्टेट में रहने लगता है, तब वो ह्यूमन लाइफ को एक्सपीरियंस कर पाता है। इसीलिए वो कहते हैं कि भले ही मैन पहले आया होगा हिस्टोरिकली, लेकिन logically state is prior to man, क्योंकि वो ज़िंदगी जो स्टेट के बिना है उसे हम ह्यूमन लाइफ कंसीडर ही नहीं कर सकते। इसलिए जब इंसान स्टेट में रहने लगा तभी हम ये कह सकते हैं कि वो एक ह्यूमन लाइफ जी रहा है। इस बेसिस पे वो कहते हैं कि state is prior to man, state man से ऊपर है, पहले आया है, ठीक है। अब इसका कंक्लूजन क्या है? इतने सारे आर्ग्यूमेंट्स दे करके plato हमें ये समझाना चाहते हैं कि राज्य यानी कि स्टेट एक मैन की लाइफ के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और यही उनकी theory of state है। theory of state में वो बताते हैं कि man is a political animal, वो ग्रुप में रहता है और उसी ग्रुप का डेवलप्ड वर्जन है स्टेट, यानी कि स्टेट में जो इंसान नहीं रह सकता या जिसे रहने की ज़रूरत नहीं है वो एक इंसान नहीं हो सकता। बेसिकली वो अपने theory of state में स्टेट की, राज्य की इम्पोर्टेंस को समझाने की कोशिश कर रहे हैं, उसके लिए वो अलग-अलग आर्ग्यूमेंट्स देते हैं, ठीक है। तो ये था कंक्लूजन। अब देखो क्रिटिकल इवैल्यूएशन भी होता है, बहुत सारे लोग क्रिटिसाइज़ भी करते हैं कि क्या स्टेट नेचुरल है, क्या वो नेसेसरी है कि वो अननेसेसरी है। बहुत सारे पॉलिटिकल स्कॉलर्स अलग अलग आर्ग्यूमेंट्स देते हैं। आइडियलिस्ट विचारधारा के जो लोग हैं वो कहते हैं कि state is necessary and a source of virtue, मतलब स्टेट बहुत नेसेसरी है और एक वर्च्यू का सोर्स है, ये आइडियलिस्ट विचारधारा के लोग कहते हैं। वहीं लिबरल्स कहते हैं कि state is a necessary evil, यानी कि राज्य एक आवश्यक बुराई है। और वहीं एनार्किस्ट जो है वो कहते हैं कि state is an unnecessary evil, यानी कि राज्य जो है वो एक अनावश्यक बुराई है। ठीक है, तो ये अलग अलग आर्ग्यूमेंट्स हैं जो अलग अलग लोग देते हैं और प्लेट Aristotle के theory of state को क्रिटिसाइज़ करते हैं या सपोर्ट करते हैं। ठीक है, तो ये उनका क्रिटिकल इवैल्यूएशन हो गया और यहाँ पे Aristotle की जो theory of state है वो कवर होती है। ठीक है, तो यहाँ पे Aristotle पार्ट वन ख़त्म होता है। यहाँ पे Aristotle का Introduction और theory of state को हमने कवर किया। नेक्स्ट पार्ट्स भी अपलोड हो जाएंगे, so stay tuned and do like, share and subscribe to my channel talking polity. और अगर आपने plato की वीडियो सीरीज़ अब तक नहीं देखी है तो link is in the description box, go watch out. और एक आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि दिवाली आने वाली है and I I beg you please please India में बनी हुई चीज़ें ही यूज़ करो, दियों का यूज़ करो, चाइनीज़ लाइट्स, फेरी लाइट्स का यूज़ बिल्कुल मत करना, क्योंकि हमें अपनी कंट्री को डेवलप करना है और अपने चीज़ों को और ज़्यादा इन्हेंस करना है, सपोर्ट करना है, इंडिया को आगे लेके जाना है। So thank you so much and stay tuned, bye bye.